इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत बच्चों में यह सिर्दर्द, दांत दर्द, शरीर में दर्द, बुखार और सामानि सर्दी जैसी स्थितियों का इलाज करता है। अकमोल 250 ओरल सस्पैंशन मौखिक रूप से प्रति दिन एक नियत समय पर दिया जाता है। हालाकि इस दवा को भुजन से पहले या बाद में लिया जा सकता है। यह भुजन के बाद सबसे अच्छा दिया जाता है क्योंकि यह खाली पेट की अंद्रूनी परत में जलन पैदा कर सकता है। खुराक और अवधी आपके बच्चे की उम्र, शरीर के वजन और संक्रमन की गंभीरता पर निर्भर करेगी। इसलिए अपने बच्चे के डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक समय और तरीके से चिपके रहें। यदि आपका बच्चा दवा लेने के 30 मिनिट के भीतर उल्टी करता है, तो बच्चे को शांत होने दे और वही खुराक दोहराएं। यदि आपका बच्चा खुराक लेने के 30 मिनिट से अधिक समय बाद बीमार हो जाता है तो फिर से खुराक देने की अनुशनसा नहीं की जाती है अपने बच्चे को अकमोल 250 ओरल सस्पैंशन को अन्य दवाओं यानि की कई सर्दी और फ्लू की दवाएं और अन्य दर्ड निवारक के साथ न दे जिन में पेरासिता मॉल होता है क्यूंकि इससे ओवरडोज हो सकता है और हेपेटो टॉक्सिसिटी यानि की यकृत की क्षती जैसे खतरना दुश प्रभाव हो सकते हैं इस दवा के सयोजन में अपने बच्चे को देने से पहले हमेशा किसी भी अन्य दवाओं की सामगरी की जाँच करें आम तोर पर यह दवा बच्चों द्वारा अच्छी तरह सहन की जाती है हाला कि कुछ बच्चों में अपच्च मतली और उल्टी जैसे अस्थाई दुश प्रभाव हो सकते हैं अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि ये प्रकरण आपके बच्चे के लिए परिशान करने वाले हो जाते हैं यह दवा अक्सर सुरक्षित और प्रभावी मानी जाती है लेकिन सभी के लिए उप्युक नहीं हो सकती है अपने चिकित्सक को सूचित करें कि क्या आपके बच्चे का रक्त संबंधी किसी विकार का इलाज चल रहा है उसे किसी ओशधिय योगिक से अलजी है या उसे कोई जन्म दोश यकृत हानी या गुर्दा रोग है यह आपके बच्चे के डॉक्टर को इस द सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद